Daily current affairs की इस क्लास में 11 और 12 मार्च की उन घटनाओं की चर्चा करेंगे जो पीसीएस प्री 2023 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं और स्टैटिक gs के अंतर्गत आज हम रखे हैं बैंक दर को। हम जानते हैं कि इस जो daily current affairs की क्लास चल रही है उसमें एक स्टैटिक gs भी एक पोर्शन, एक पॉइंट हम रखते हैं, एक टॉपिक रखते हैं जिसमें बैंक दर, बैंक दर क्या है और उसके प्रभाव क्या है बढ़ने के और घटने के, इसके प्रभाव क्या है, इसकी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले daily current affairs की क्लास में चर्चा करते हैं hong kong flu. हम जानते हैं कि इस समय चर्चा में है और भारत में दो व्यक्तियों की मृत्यु हो चुकी है। एक हरियाणा में छप्पन वर्षीय व्यक्ति की मृत्यु हुई है जींद में, जींद जिला में, और दूसरी कर्नाटक में एक बयासी वर्षीय व्यक्ति की मृत्यु हुई है, जिसमें hong kong flu या H3N2 ये इन्फ्लुएंजा ए वायरस का स्ट्रेन है, इन्फ्लुएंजा ए वायरस का स्ट्रेन है H3N2, ये इसकी पुष्टि हुई है उन दोनों में और इसीलिए ये आजकल चर्चा में है। राज्य सरकारों को निर्देश दिए गए हैं, राज्य सरकारों को सलाह दी गई है मास्क लोगों को पहनने के लिए। और इसके जो लक्षण होते हैं वो हम बता दें कि जो सामान्य फ्लू के लक्षण होते हैं वही हैं, जैसे खांसी, बुखार, जुकाम, गले में खराश। इसमें एक लक्षण है घरघराहट, घरघराहट आती है, किसी किसी में मितली की शिकायत होती है और दस्त की भी शिकायत इसमें आती है। लंबे समय तक बुखार बना रहता है, ठंड लगती है। तो ये सब लक्षण जो कॉमन फ्लू के होते हैं वही इस hong kong flu के भी लक्षण हैं। क्या ये अभी आया है तो इसका इतिहास बता दें। ये, ये सबसे पहले जो है उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर में ये महामारी के रूप में फैला और एक से चार मिलियन लोग प्रभावित हुए। एक से चार मिलियन लोग, एक से चार मिलियन लोग इससे प्रभावित हुए और ये खतरनाक महामारियों में गिनी जाती है विश्व की व्यापक, जिसकी व्यापकता इतनी ज़्यादा थी। और ये भारत के, भारत ही नहीं प्रभावित हुआ था, पूरा विश्व इससे प्रभावित हुआ था। और इस भारत के खतरनाक जो विश्व वैश्विक महामारी होती है उसमें इसकी गिनती होती है। इसमें एक से चार मिलियन, और इसमें हांगकांग से चूँकि शुरू हुआ था तो हांगकांग में लगभग तीन हफ्ते में ही लगभग अधिकतम आबादी इसके चपेट में आ गई थी। वहाँ की हम जानते हैं कि हांगकांग की जो डेंसिटी है, पॉपुलेशन डेंसिटी है, बहुत ज़्यादा है, तो बहुत तेज़ वहाँ पर फैला था। हालांकि ये hong kong flu भले नाम दिया गया है, लेकिन इसकी उत्पत्ति ऐसा माना जाता है कि ये चीन ही है। तो कुछ चीज़ें जान लीजिए कि उन्नीस सौ अड़सठ उनहत्तर में ये फैला हुआ था, एक से चार मिलियन लोग इससे में प्रभावित हुए थे। इन्फ्लुएंजा ए का एक स्ट्रेन है ये H3N2 Hong Kong flu. तो इससे क्वेश्चन आ सकता है, विशेषकर H3N2 पूछ सकता है। और इसकी वैक्सीन भी बनी थी, लेकिन बहुत लंबे समय तक नहीं रहा है। इसकी जो वैक्सीन बनती है ये मुर्गी के निषेचित अंडे से बनती है, ये भी आप ध्यान रखिएगा, हो सकता है एग्जाम में पूछ ले। तो दो तीन चीज़ें, चार चीज़ें मुर्गी के निषेचित अंडे से।
इसके बाद नेक्स्ट जो घटना है वो हम राज्य खेल नीति 2023 राज्य उत्तर प्रदेश स्पेशल में पूछा जा सकता है, चूँकि यूपी क्वेश्चन अब बढ़ेंगे, आपके मेंस में भी ये आ सकता है। ये मेंस का तो पेट क्वेश्चन है, मेंस में आना ही आना है। इस बार पीसीएस 23 के मेंस में मेंस का पेट क्वेश्चन है और प्री में भी ये आएगा। यहाँ से कोई न कोई टॉपिक उठा के प्री में भी देंगे। ये यूपी स्पेशल में जब भी जो भी क्वेश्चन आएगा इसमें आएगा। ये 10 मार्च को इसको अप्रूवल दिया गया कैबिनेट द्वारा, 10 मार्च को यूपी कैबिनेट द्वारा इसका अप्रूवल दिया गया। इसमें क्या किया इन्होंने कि खिलाड़ियों की गुडविल के लिए, खिलाड़ियों को तैयार करने के लिए शारीरिक दक्षता, दक्षता से लेकर ट्रेनिंग तक की व्यवस्था इसमें की जाएगी, ध्यान रखा जाएगा। शारीरिक दक्षता से लेकर, शारीरिक दक्षता और ट्रेनिंग, इसका ध्यान रखा जाएगा। और दूसरी जो इसमें व्यवस्था की गई है उसमें एक अभी तक जो देश में पूरा है, देश के खेल नियामक प्राधिकरण है, वो है भारतीय खेल प्राधिकरण, भारतीय खेल प्राधिकरण, भारतीय खेल प्राधिकरण। इसके तर्ज पर ये साई इसे कहते हैं, साई, तो इसके तर्ज पर राज्य खेल प्राधिकरण स्थापित किया जाएगा, राज्य खेल प्राधिकरण, ठीक। भारतीय खेल प्राधिकरण की जगह पर राज्य खेल प्राधिकरण स्थापित किया जाएगा। इसके अलावा जो कॉलेज हैं, जो प्राइवेट अकादमियां हैं, कॉलेज हैं, स्कूल हैं, इनको खेल से जोड़ा जाएगा, इनको प्राधिकरण से जोड़ा जाएगा। और जो सभी स्कूलों कॉलेजों में 40 मिनट खेल के लिए, शारीरिक दक्षता के लिए, शारीरिक शिक्षा के लिए और योगा के लिए अनिवार्य रूप से देना होगा 40 मिनट। 5 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे, सॉरी 14 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे। इसमें 14 सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे और 5 हाई परफॉर्मेंस सेंटर बनाए जाएंगे, हाई परफॉर्मेंस सेंटर। यानी कई चीज़ें बनेंगी, शारीरिक दक्षता और ट्रेनिंग का ध्यान रखा जाएगा। इससे नेशनल इंटरनेशनल खिलाड़ियों को, और खिलाड़ियों को 3 कैटेगरी में बांटा जाएगा। बेस लेवल में एक कुछ खिलाड़ी जो होंगे बेस लेवल की ट्रेनिंग दी जाएगी उनको, इंटरमीडिएट लेवल की ट्रेनिंग दी जाएगी, उसके बाद उनको राज्य के लिए, राज्य में प्रतिस्पर्धा के लिए, जिले स्तर की प्रति-, प्रतिस्पर्धा के लिए तैयार किया जाएगा। और जो टॉप लेवल, लेवल के खिलाड़ी होंगे, एलीट खिलाड़ी, एलीट क्लास कहा जाएगा जिन्हें, एलीट क्लास खिलाड़ी होंगे, उनको नेशनल और इंटरनेशनल इवेंट्स के लिए तैयार किया जाएगा। ये भी इसमें रखा गया है। और दूसरा है भारतीय खेल प्राधिकरण की जगह पर राज्य खेल प्राधिकरण बनाया जाएगा।
चौदह सेंटर ऑफ एक्सीलेंस बनाए जाएंगे और पांच हाई परफॉर्मेंस सेंटर बनाए जाएंगे यूपी में। ये यूपी स्पेशल का है, ध्यान रखिएगा। दस मार्च को ये कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया है। ये मेंस और प्री में अनिवार्य रूप से रखा हुआ है, दोनों में आएगा। इसके अलावा चालीस मिनट हर स्कूल में शारीरिक शिक्षा, योगा और खेल के लिए देना होगा, देना अनिवार्य होगा। सभी प्राइवेट अकादमियाँ, अकादमी और कॉलेज, स्कूल सबको खेल से जोड़ा जाएगा। तो ये बहुत सारी चीज़ें इसमें रखी गई हैं। तो ये कुछ बिंदु जो महत्वपूर्ण हमने यहाँ से ले लिया है। इसके बाद अगला जो बिंदु है यहाँ पर देख लीजिए, अगले पॉइंट की चर्चा करते हैं। unique health id भी UP स्पेशल संबंधित है, इसको भी कैबिनेट ने अप्रूवल कर दिया गया है। unique health id नंबर, ये आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो भारत सरकार का चल रहा है, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन मिशन यानी A Ayushman, B Bharat, D digital, M A B D M, ये मिशन चल रहा है। इसको उत्तर प्रदेश में पूरी तरह से लागू करने का प्लान सरकार बना लिया है, इसने कैबिनेट का अप्रूवल दे दिया गया है। इससे प्रत्येक व्यक्ति की एक हेल्थ आईडी बनाई जाएगी और वो हेल्थ आईडी, हेल्थ आईडी जो है आयुष्मान भारत डिजिटल अकाउंट या आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट पर बनेगा। ये ये आयुष्मान भारत डिजिटल जो मिशन के अंतर्गत आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट पर उसकी एक आईडी बनाई जाएगी। हर यूपी के हर व्यक्ति की एक आईडी बनेगी, उसमें उसके अपने समस्त जांचें, समस्त जांच, रोगी रोग की जानकारी, जांच रोग की जानकारी, इसके बाद रेडियो थेरेपी संबंधी, रेडियोलॉजी संबंधित जो भी जांच होगी, रेडियोलॉजी आज से संबंधित समस्त जानकारियां उसकी उस आईडी पर रखी जाएगी। फिर वो कहीं अगर दिखाने जाता है किसी डॉक्टर को, अगर वो जाता है तो उसको ढेर सारी फाइल तैयार होती है और फाइल लेकर के वो जाता है, डॉक्टर उस फाइल को बार बार पढ़ता है। तो ऐसे में ये होगा कि अगर पेशेंट अपनी उसकी आईडी है, उसकी आईडी डॉक्टर के पास जाएगी तो पहले ही अपने कंप्यूटर से देख लेगा कि उसके पास क्या क्या समस्या है, क्या क्या है, उसको डायग्नोसिस वो आसानी से कर सकता है। ओपीडी में भीड़ लगनी कम हो जाएगी और उसके पहले वो एसेस कर लेगा कि हम हमें किस मरीज को कितना क्या करना है, कैसे करना है, उसके पहले मैं मरीज के आने के पहले वो देख लेगा। बाकी भौतिक रूप से जब वो देखेगा तो बाकी चीज़ें निर्णय वो कर लेगा। तो इस तरह से ये आयुष्मान डिजिटल भारत मिशन के अंतर्गत भारत उत्तर प्रदेश में भी हर हर व्यक्ति की एक यूनिक आईडी बनेगी। आयुष्मान डिजिटल इसे unique health ID बनेगी और उस unique health ID हर व्यक्ति के बनने से स्वास्थ्य सेवाओं में उसको इंटरनेशनल सेवाएं कोई लेनी हो, नेशनल सेवाएं लेनी हो, ये सब सारी चीज़ों में कोई भी इंश्योरेंस लेना हो तो उसको बार बार अपना चेक नहीं करवाना पड़ेगा, वो उसी आईडी के थ्रू उस आईडी वो चेक करेगा, उसके बाद उसका इंश्योरेंस हो जाएगा। अभी जाके तो उसको चेक कराना, शुगर चेक कराओ, बीपी चेक कराओ, ब्लड चेक कराओ, कैंसर चेक कराओ, मतलब बहुत सारी चीज़ें, बायोप्सी करवाओ, तो बहुत सारी चीज़ें करवानी पड़ती है, वो नहीं करवानी पड़ेंगी। इसके बाद है अगला बिंदु है भारत बांग्लादेश पहली तेल पाइपलाइन की शुरुआत हुई है। 130 किलोमीटर किलोमीटर ये लंबी है और 18 मार्च को भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और वहाँ के प्रधानमंत्री शेख हसीना इसको वर्चुअली वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका उद्घाटन करेंगे। और इसको बनाने में, इस पाइपलाइन को बनाने में तीन दशमलव चार छः अरब डॉलर अरब रुपए का ऋण जो है भारत ने बांग्लादेश को दिया है और इससे बांग्लादेश को डीजल की आपूर्ति की जाएगी, डीजल की आपूर्ति की जाएगी भारत द्वारा बांग्लादेश को, ठीक है। तो ये पहली भारत बांग्लादेश की पहली पाए तेल पाइपलाइन है जो तीन दशमलव चार छः अरब रुपए कर्ज से भारत ने इसको बनवाई है। 130 किलोमीटर लंबी है और इसका उद्घाटन 18 मार्च को नरेंद्र मोदी और शेख हसीना द्वारा किया जाएगा। इसमें डीजल का डीजल एक्सपोर्ट करेगा भारत बांग्लादेश को। एक और महत्वपूर्ण सूचना है, आप देख लीजिए, huc enzyme, क्या है? huc enzyme. हम जानते हैं कि पृथ्वी पर या मिट्टी में बहुत सारे बैक्टीरिया पाए जाते हैं। अब वो बैक्टीरिया, कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो एटमॉस्फेयर से हाइड्रोजन लेकर के और इनटेक करते हैं और हाइड्रोजन से ऐसा माना जाता है, ऐसा अनुमान लगाया गया है कि 70 million ton per year hydrogen वहाँ से एटमॉस्फेयर से ले करके ये एब्जॉर्ब करते हैं, ये बैक्टीरिया जो यहाँ पर पाए जाते हैं ज़मीन में, मिट्टी में, और उनसे जो एंजाइम बनता है वो एंजाइम क्रिया के द्वारा बहुत सारे बहुत ऊर्जा उत्पन्न करता है। ऐसे वैज्ञानिक, ऐसे एंजाइम की खोज मोनाश विश्वविद्यालय, कौन सा? मोनाश विश्वविद्यालय ऑस्ट्रेलिया द्वारा खोजा गया है। ऐसे एंजाइम का, उन बैक्टीरिया का पता लगाया गया जो इस तरह के एंजाइम उत्पन्न करते हैं और एटमॉस्फेयर से ऑक्सीजन लेते हैं, एंजाइम उत्पन्न करते हैं। उस एंजाइम की क्रिया द्वारा या कैटलिस्ट का काम करता है एंजाइम, इससे ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो हवा से हाइड्रोजन ले करके उससे एंजाइम बनाकर और जो ऊर्जा उत्पन्न होगी उससे बिजली या बिजली बनाई जाएगी, जो उससे हमारी ऊर्जा समस्या का, चूँकि रूस यूक्रेन संकट के बाद लोगों को, हर देश को लगभग ऊर्जा संकट का सामना करना पड़ रहा है, तो इससे लोगों का एक रिसर्च की तरफ, विभिन्न क्षेत्रों में रिसर्च की तरफ लोगों का ध्यान गया है। तो वो ध्यान यहाँ भी ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने, के मोनाश विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने भी लगाया, तो उस बैक्टीरिया का पता लगाया। huc enzyme वही एंजाइम है जो ऐसे बैक्टीरिया जो कार हाइड्रोजन का इंटेक करते हैं एटमॉस्फेयर से और एंजाइम उत्पन्न करते हैं, उससे ऊर्जा उत्पन्न होती है, वो huc enzyme वही एंजाइम है। इसके बाद अगला है, हम स्टैटिक gs पे आते हैं। ये चार बिंदु चार पाँच पॉइंट हो गए, आप देख लीजिए। hong kong flu, राज्य की पहली खेल नीति, unique health ID number, Bharat Bangladesh पहली तेल पाइपलाइन और huc enzyme. ये देख लीजिए कि इसमें से आपको एग्जाम में मिलना ही मिलना है, और विशेषकर प्री में तो आना आना है, और मेंस में भी राज्य खेल नीति आपकी रखी हुई है, और यहाँ से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनना है। इसको आप और डिटेल में तैयार करेंगे, लेकिन प्री के लिए इतना ही काफ़ी है। इसके बाद स्टैटिक gs के अंतर्गत बैंक दर देखते हैं। बैंक दर क्या है, बार बार पूछा जाता है बैंक दर, रेपो दर, एस एल आर। तो इस तरह बैंक दर क्या है? बैंक दर वो दर होती है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है। जिस दर पर किस कौन देती है? RBI, reserve bank of India वाणिज्यिक बैंकों को उधार देती है। और जब ये उधार पाते हैं तो उसी उधार, वो उसी पैसे से ये जो पैसा इनको पास आता है वो लोगों को, कस्टमर को देते हैं, लोगों को देते हैं, लोन देते हैं, सहायता करते हैं, सब्सिडी दिए, तमाम सारे जो यूज करते हैं, तरलता मार्केट में आ जाती है इससे जब ये पैसा आता है मार्केट में, ठीक। और लेकिन इसमें वृद्धि का जो प्रभाव होता है वो बता रहे हैं। इसमें वृद्धि का, अगर बैंक दर में वृद्धि होती है, इधर हम देखते हैं कि कई बार लगातार इस साल में मुद्रास्फीति पर नियंत्रण पाने के लिए बार बार मुद्रा इस, इस पर किया, महंगाई बहुत बढ़ी हुई है, तो इसको नियंत्रित करने के लिए सरकारें बार बार क्या कर रही हैं, आरबीआई बार बार क्या कर रही है, बैंक दर को बढ़ा रही है। बैंक दर बढ़ाने से अभी हम समझ में आए कि महंगाई इसको कैसे कंट्रोल होती है और इसका क्या प्रभाव पड़ता है। यहाँ देख सकते हैं बैंक दर में वृद्धि का प्रभाव क्या होता है। वाणिज्यिक बैंक आरबीआई से दीर्घकालीन ऋण कम लेते हैं। अब भाई जब ब्याज बढ़ जाएगा तो क्या होगा, वाणिज्यिक बैंक जितने हैं, एसबीआई हुआ, बैंक ऑफ बड़ौदा हुआ, पीएनबी हुआ, तमाम सारे जो जितने भी वाणिज्यिक बैंक हैं वो ऋण कम लेंगे, और ऋण जब कम लेंगे तो उनके पास पैसा कम होगा, पैसा कम होगा तो बांटेंगे भी कम, ठीक। अब जब बांटेंगे कम तो कंज्यूम नहीं होगा, बांटेंगे कम तो फिर जाहिर सी बात है जब बांटेंगे नहीं तो मार्केट में पैसा नहीं रहेगा, तो इस तरह से ऋण कम लेते हैं। ब्याज दरों में वृद्धि, अब इनको जब वाणिज्यिक बैंकों को आरबीआई से महंगे दरों पर कर्ज मिल रहा है तो वो उससे अधिक दर पर ही यहाँ पर लोगों को कर्ज देंगे, तो ब्याज दर में वृद्धि हो जाएगी, आपके होम लोन में वृद्धि होगी, आपके पर्सनल लोन में वृद्धि होगी, कार लोन में वृद्धि होगी, जितने भी तरह के लोन आप लेते हैं बैंक से उनमें वृद्धि हो जाएगी। इधर देखने में आया कि साल भर से लगातार हर तिमाही में होम लोन की ईएमआई में वृद्धि हो रही है या पर्सनल लोन की जो इंटरेस्ट रेट है उसमें वृद्धि हो रही है, तो उसका कारण यही है।
अर्थव्यवस्था की तरलता में कमी। अब जब बैंक लोन नहीं दे रही है और बैंक अपनी इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है लोन देने, लोन पर, इससे एक चीज़ और होता है कि जो आपकी जमा होती है उस पर भी इंटरेस्ट रेट कुछ ना कुछ बढ़ता ज़रूर है। एफडी बढ़ाएंगे, जब बैंक ज़्यादा लोन, ज़्यादा इंटरेस्ट लेगी तो ज़्यादा देगी भी। तो एक तो हमें लोन कम मिल रहा है, ऊपर से हम जो जमा करते हैं पैसा वो हम बढ़ाएंगे क्योंकि उस पर इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ गया, तो हम सोचेंगे हमारा पैसा जो बाहर पड़ा है वो अंदर जमा कर दें, बैंक में जमा कर दें, उस पर हमें इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है। तो इससे हो क्या होता है, एक तो लोन मिल नहीं रहा, ऊपर से जो है वो लोग जमा कर दे रहे हैं, तो लोगों के पास पैसा या मुद्रा की कमी होती है। मुद्रा की कमी होगी तो आप परचेज कम करेगा, परचेज कम करेगा तो आप सामानों की आपूर्ति कम होगी या मार्केट में कम बिक्री होगी। तो ये तरलता में, अर्थव्यवस्था की तरलता में कमी आ जाती है। तरलता में कमी का मतलब है कि थोड़ी अर्थव्यवस्था स्लो होती है, खरीदारी कम होती है, आपूर्ति पर अंकुश लगाना पड़ता है जो प्रोड्यूसर हैं। अगला है उपभोग व्यय, निवेश व्यय में कमी। अब जब पैसा ही नहीं है तो हम कहाँ से उपभोग करेंगे, पैसा हमारे पास कम है तो हम संभाल के खर्च करेंगे, और जब संभाल खर्च करेंगे तो जाहिर सी बात है निवेश में भी कमी, यानी समग्र मांग में कमी आ जाती है। समग्र मांग में कमी आती है तो इससे मूल्यों में कमी आती है, वस्तुओं और सेवाओं की कीमतों में कमी आती है। जब मांग में कमी आ गई तो सेवाओं की कीमत हम अपना रेट गिराएंगे बेचने के लिए, कम कीमत में बेचेंगे। जो महंगाई अब टॉप पर पहुंची थी उसको हम कम कीमत पे बेचेंगे, नहीं तो अगर सब्जी आई है, अगर डिमांड नहीं है तो उसको कम कीमत में नहीं बेचेंगे तो क्या होगा, अगले दिन सड़ जाएगी। तो इस तरह से हमें कम कीमत पर उसे बेचना पड़ेगा। तो इस तरह से आज की जो क्लास है ये कंप्लीट होती है। अगर आपको अच्छा लगा तो like, subscribe and share. Study with Sharan IAS को जिन्होंने ना सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.